तो आज की बेसिकली हम लोग शुरुआत कर रहे हैं O Level का एक जो नया पेपर है Python M three R five उस क्लास के बारे में। तो आज एक इंट्रो क्लास है और आप लोगों को किस तरीके से Python पढ़ना होगा, कैसे होगी क्लासेस, कैसे आप लोग इसे कवर करेंगे कम शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो आज की क्लास बेसिकली इंट्रोडक्शन है। ये क्लासेस रेगुलर चलती रहेंगी, बीच-बीच में मैं आपको पूरा गाइड करता रहूँगा। एक चीज जो मैं आपको बताना चाहूँगा बच्चों की अगर आप O Level की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो O Level की प्रिपरेशन में जो सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक बनेगा वो यही बनेगा Python. उसका कारण भी है क्योंकि आप लोगों ने अगर पुराना सिलेबस सुना हो तो पुराने सिलेबस में हमारे पास O Level में आप लोगों के पुराने सिलेबस में एक टॉपिक आता था सी, थर्ड पेपर। बिल्कुल उसी तरीके से ही आप लोगों का इसमें भी ये टॉपिक कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ क्या-क्या कंपैरिजन है, थोड़ा सा ओवरव्यू देख लेते हैं और उसके बाद फिर हम लोग नए टॉपिक पे डिस्कशन करते हैं। तो हमारे स्क्रीन पर ये है क्वेश्चंस, या यूँ कहिए कि ये है हमारा सिलेबस, ये रहा। तो आप में से जो स्टूडेंट्स R4 के हैं तो उन लोगों ने ये सारे टॉपिक फिनिश किए हैं। पहले R4 के सिलेबस में जो लास्ट पेपर होता था उसे इलेक्टिव कहा जाता था, बिकॉज उसमें आप लोगों को ऑप्शन मिलते थे कि आप डॉट नेट, मल्टीमीडिया या आईसीटीसी में कोई एक ले लीजिए। लेकिन अब नहीं ऐसा होता, अब ये आपके लिए कंपलसरी कर दिया है R5 के लिए। पुराने सिलेबस में एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती थी सी, और आप लोगों के बाकी इसमें एक एचटीएमएल। नए वाले में अगर आप देखें तो सी को रिप्लेस करके Python आ गया है बच्चों, और एचटीएमएल तो सारा का सारा वैसे ही कैरी फॉरवर्ड हो गया है, प्लस उसमें सीएसएस और जावा भी ऐड कर दिया है। पहले जावा से मात, नाम मात्र का था। आईओटी जो है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये एक थियोरेटिकल चैप्टर है, इसमें सी का थोड़ा सा पार्ट है कि आईओटी के जो डिवाइस की प्रोग्रामिंग होती है उसमें ज्यादा कुछ नहीं है, सिंपल है। तो जो मेन टॉपिक आके फंसेगा वो प्रोग्रामिंग का ही होगा। तो इसके लिए सबसे ज्यादा शुरुआत से ही अगर आप लोग मेहनत कर लें, यानी कि ये मान के चलिए कि आप अगर दो महीने इस पर दे देते हैं, दो महीने एक एक आधा आधा घंटा बस इतना बहुत है रोज, तो आप बड़े आराम से Python निकाल लेंगे। और Python की जो प्रोग्रामिंग भी है इसमें कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। मैंने देखा था लास्ट टाइम जो पेपर्स आए थे उनमें इतना डिटेल प्रोग्रामिंग नहीं आई थी। हमारे एक तो गेस पेपर अच्छा काम कर गया था, लेकिन उसमें आप लोगों को जो प्रोग्रामिंग कंसेप्ट है वो थ्योरी के वो बहुत ही डिटेल रहते थे। कहने का मतलब है बीच-बीच में से छोटी-छोटी चीजें आपको अच्छे से आनी चाहिए। तो चलिए आज की क्लास को हम शुरू करते हैं। आप में से ये क्लास बड़ी हेल्पफुल रहेगी उन सभी बच्चों के लिए जिनको प्रोग्रामिंग्स वगैरह का कोई भी आइडिया नहीं है। आप लोगों को सबसे पहला काम तो यही करना है कि इस प्रोग्रामिंग का बेनिफिट कैसे उठाएँगे, इन क्लासेस का बेनिफिट कैसे उठाएँगे। तो प्ले Store से आप लोगों ने आई होप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखा होगा।
और इस एप्लीकेशन के Store में चले जाना। ये एप्लीकेशन है, इसके Store में आप लोग चले जाइएगा। Store पे आप लोग सर्च कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगा M3R5 या Python लिख दीजिएगा। ये आ गया Python. आज मैंने आप लोगों के लिए एक वेलकम ऑफर भी निकाल रखा है इसमें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अब शुरू करने जा रहे हैं, तो मैंने इसमें 20% का डिस्काउंट कर दिया है, जो कि एक दिन और रहेगा। आप लोग इसको वहीं से बाई कर लीजिएगा। आप लोगों को बता दें, ये प्रोग्रामिंग जो है अब आप लोग कंप्यूटर्स पे भी चला सकेंगे। उसके लिए मैंने ऑलरेडी आप लोगों को एक वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया है कि जिनके पास पीसी है वो ये ऐप पीसी पे भी रन कर सकते हैं, वीडियोस वहां से भी देख सकते हैं। इसके कंटेंट में आपको एक एक करके सारी क्लासेस मिलना शुरू होंगे। मैं बीच-बीच में आपकी क्लासेस के प्रॉपर इंट्रो देता रहूंगा। आज जो क्लास मैं आपको बताने जा रहा हूं उसमें आप सीखेंगे Python है क्या, कैसे इंस्टॉल किया जाता है, छोटे-छोटे प्रोग्राम्स Python में कैसे बनते हैं, और Python प्रोग्रामिंग छोड़िए, प्रोग्रामिंग क्या होती है उसके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट क्लास जब होगी तो मैं आप लोगों को फ्लो चार्ट और एल्गोरिथम के बारे में बताऊंगा। तो चलिए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। आप में से इसी में से किसी को कोई पहले डाउट है तो मेरे से जरूर पूछ ले, क्या है, किस तरीके का कोई, नॉट ओनली Python, आपको O Level से जुड़ा हुआ भी कोई डाउट है तो आप मेरे को नीचे दिए गए अपने साइड में जो तीन बटन है उस पर क्लिक करें, रेज हैंड बटन दबाएं और मुझसे बात कर लें ताकि मैं आपके डाउट क्लियर कर सकूं। मंटू का सवाल आ गया है, मंटू अपना स्पीकर ऑन कर लीजिए।
हाँ गुड इवनिंग सर।
जी गुड इवनिंग।
सर बोल रहे हैं सर एम फोर का सर क्लासेस कब से स्टार्ट होगा सर वो?
M four, M four कौन सा, मतलब आईओटी वाला?
सर वही सर I T I T वाले। हाँ सर हाँ सर।
अभी देखिए, अभी इस समय हमारा M1 ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, M2 भी ऑलमोस्ट खत्म करने वाला है। मैंने Python शुरू कर दिया है, ये मान के चलिए कि एक तारीख के आसपास आईओटी की क्लासेस चालू कर देंगे हम लोग।
यस सर। एक एक मई से सर।
जी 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 जी
ठीक है sir thank you sir.
Okay. और किसी के कोई डाउट पूछना चाहता है कोई? सबसे पहला काम बच्चों आप लोगों को करना क्या है, अपने अपने कंप्यूटर्स पे Python इंस्टॉल कर लेना है। Python कैसे इंस्टॉल करेंगे उसके लिए यहाँ पर देखिए गूगल पे डालिए Python, और जब आप Python लिखकर क्लिक करेंगे तो welcome to Python dot O R G ये वेबसाइट खुल जाएगी Python की। ये Python की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसी वेबसाइट पे आप जाएंगे और यहाँ से डाउनलोड पे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे Python के बारे में आपसे पूछ रहा है, Python का जो लेटेस्ट वर्जन है वो ये है जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको विंडोज में है, मैक के लिए, किसके लिए चाहिए, तो हम लोगों ने विंडोज पे क्लिक कर दिया और विंडोज का Python वाले सारे पुराने वर्जन्स लेने हैं तो पुराने ले सकते हैं। इस चीज का ध्यान रखिएगा कि जो Python आप इंस्टॉल करने जा रहे हैं ये Python 32 बिट के पीसी पे डालनी है या 64 बिट के। आपको कैसे पता चलेगा आपका 32 बिट का या 64 बिट का? बहुत ही सिंपल है। आप अपने प्रोग्राम जो आपका पीसी है उस पीसी के ऊपर माउस का राइट क्लिक करिए और राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज पे जाइए।
तो आप जब राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको दिखाएगा कि आपका पीसी कितने बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम कर रहा है। अगर जैसे मेरी स्क्रीन पर आपको 32 बिट दिख रहा है तो आपको भी बिल्कुल वैसे ही करना है बच्चों, 32 बिट वाला Python यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। लिखा है ना विंडोज इंस्टॉलेशन 32 बिट, बस आप इसे डबल क्लिक करिए या क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए, सिंपल से डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने में कोई भी इशू नहीं है, मैं आपको एक फोटोज में दिखा देता हूँ तो आपको ये बड़े आराम से समझ आ जाएगा। दिखाते हैं, और ये देखिए, ये Python के इंस्टॉलेशन के लिए ऑप्शन खुल जाएगा। बस इस चीज का ध्यान रखिएगा कि जब आप लोग Python इंस्टॉल करेंगे तो ऐड Python टू पाथ इस वाले ऑप्शन को टिक लगा दीजिएगा। तो इससे क्या होगा, पाथ वो बाय डिफॉल्ट ले लेगा। और नेक्स्ट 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 कर दीजिए, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं करना। सिंपल सा तरीका है Python को इंस्टॉल करने का। तो आप लोगों को बस इतना ही करना है, Python डॉट ओ आर जी में जाइए, Python को डाउनलोड करिए, डबल क्लिक करिए, ऐड बटन को टिक करके नेक्स्ट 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 करके सब इंस्टॉल कर लीजिए। हो गया Python इंस्टॉल और काम खत्म। तो सिंपल है, आप लोग आराम से कर पाएंगे। जब Python इंस्टॉल हो जाएगा, अब उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आप लोग सर्च करिएगा, आपके Python IDLE के रूप में देखने लगेगा। ये रहा, ये Python का इंटरफेस है या Python का शेल है जिस पर आप लोग प्रोग्रामिंग करेंगे। ये आपको विंडोज बेस्ड है, आप लोग डॉस में जाकर भी Python लिख सकते हैं और वहां से भी जाकर आप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। डॉस बेस्ड भी काम करेगा, लेकिन विंडोज में थोड़ा आसान रहता है, कॉपी पेस्ट और ये सारी चीजें आसानी से हो सकती हैं। अब हम लोग Python का एक छोटा सा इंट्रो देखते हैं। बच्चों एक चीज और बता दें कि ये Python जो है ये मैथमेटिकल बेस्ड होता है, यानी कि बिल्कुल मैथ्स की तरह है। जब तक आपको समझ आएगा बड़ा इंटरेस्ट आएगा काम करने में। जहां आपने कंसेप्ट मिस किए, जहां आपने क्लास ऊपर नीचे की, बस वहीं से गड़बड़ी शुरू हो जाएगी। तो जैसे जैसे मैं बता रहा हूं बिल्कुल वैसे ही फॉलो करिएगा, बहुत इजी वे में आपको समझ आएगा। बस इसमें यह है कि जितना बताया जाए उतना होमवर्क आप जरूर कर लें। तो सबसे पहले देख रहे होंगे Python की एक छोटी सी थ्योरी है। Python is a popular programming language. It was created by a Guido van Rossum and released in 1991. इन्होंने Python का निर्माण किया था। तो एक सवाल तो यहाँ पे जनरेट हो गया ऑब्जेक्टिव का कि गुइडो वैन रसन ने हम लोगों का Python का निर्माण हुआ था। Python का इस्तेमाल क्यों होता है? पहले Python नहीं जानते थे लोग, अब Python का इस्तेमाल कई तरीके से होने लगा है। सबसे पहले वेब डेवलपमेंट के लिए। वेब डेवलपमेंट मतलब वही वेबसाइट डेवलपमेंट। तो हम लोग Python का इस्तेमाल वेबसाइट डेवलपमेंट जैसे जावा में करते थे वैसे इसमें भी करने लगे, जावा की जगह या इनका भी इस्तेमाल होता है। आप लोग इसकी मदद से सॉफ्टवेयर बना सकते हैं, मैथमेटिकल प्रोग्राम सॉल्व कर सकते हैं, सिस्टम को भी तैयार कर सकते हैं, स्क्रिप्टिंग कर सकते हैं उसकी। तो Python का इस्तेमाल हर जगह होने लगा है। Python का इस्तेमाल हम लोग प्रोग्राम के हर हिस्से पे करने लगे हैं।
क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि मतलब ये तो थियोरेटिकल वाली बात हो गई, ये सवाल कभी वैसे नहीं आते कि Python क्यों यूज होता है वगैरह वगैरह, लेकिन आपको नॉलेज के लिए जानना जरूरी है। What can Python do? Python क्या-क्या काम कर सकता है? Python can be used on the server to create web application. वही जो ऊपर लिखा हुआ है उसी को इन्होंने एक्सप्लेन कर दिया है कि Python की मदद से हम लोग एक वेबसाइट बना सकते हैं। Python की मदद से आप लोग सॉफ्टवेयर तैयार कर सकते हैं। Python आपका डेटाबेस सिस्टम को कनेक्ट करने में मदद करता है। Python की मदद से हम बड़े-बड़े आंकड़े और मैथमेटिकल कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक्स को पूरा कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल सा है कि Python का इस्तेमाल अब आज की डेट में बहुत बड़े तादाद में होने लगा है। Python में एक अच्छी चीज ये है कि Python हर प्लेटफॉर्म में काम करता है। जैसे आज की डेट में Python का इस्तेमाल आप विंडोज में तो कर ही रहे हैं, मैक, लिनक्स, रास्पबेरी पाई सब में हो जाता है Python. जबकि आप लोगों का जैसे डॉस बेस्ड प्रोग्रामिंग थी या डॉट नेट था तो उनका एक लिमिटेशन था, आप हर उस पे, हर प्लेटफॉर्म पे उसको नहीं चला सकते थे। Python में एक और अच्छी चीज है कि इसकी प्रोग्रामिंग के सिंटेक्स बड़े सिंपल हैं, इंग्लिश की तरह हैं, आप देखकर बड़े आराम से समझ सकते हैं। Python has a syntax that allow developer to write program with a fewer lines that some other programming language. अब अगर मैं आपसे कहूँ कि सी में प्रोग्राम बनाइए तो आपको बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, बिकॉज सी में कंसेप्ट बहुत ज्यादा होते हैं, उसके सिंटेक्स बड़े सारे हैं। आप दस नंबर दस लाइनें लिखेंगे तब जाके एक छोटा सा आंसर आएगा। Python में बड़ा आसान है। Python की प्रोग्रामिंग आप इससे भी देख सकते हैं। देखिए कैसे, ये मैंने आईडीएल ही खोल रखा है, बहुत ही सिंपल सा है। आप अपने दिमाग, जैसे मैथमेटिक्स नहीं करते, मैंने कहा एक नंबर लो ए, ए की वैल्यू डालो टेन, तो आपने लिखा ए इक्वल टू टेन। मैंने आपसे कहा कि बी नंबर ले लो, बी की वैल्यू डाल दो कोई भी, तो आपने डाल दिया ट्वेंटी। मैंने कहा सी के अंदर ए और बी को जोड़ दो, तो C equal to A plus B. देखिए सिंपल सी इंग्लिश लैंग्वेज ही ना। और मैंने आपसे कहा सी प्रिंट कर दो, तो आपने लिख दिया प्रिंट और ब्रैकेट में लिख दिया सी और एंटर मार दिया। देखिए आ गया थर्टी। तो इसमें आप लोगों ने कोई प्रोग्रामिंग अभी पढ़ी थोड़ी, लेकिन आपको समझ आने लगा कि कितना इजी हो गया है। सिंपल मैथमेटिक्स के रूप में है। कोई भी मैथमेटिक्स कैसे भी, कोई भी इसमें अलग से टाइप के कोई सिंटेक्स नहीं होते। आगे चल के थोड़ा बहुत मिलता है कि हाँ हमें इंडेंटेशन वगैरह का ध्यान रखना पड़ता है थोड़ा सा क्लासेस का, लेकिन शुरुआती दौर में आपको बड़ा बिल्कुल मैथमेटिक्स की तरह लगेगा। तो और इसमें आप लोग देखिए अपना दिमाग लगाएँगे तो और अच्छे से कर पाएँगे। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया A equal to five, B equal to six और मैंने लिख दिया सी इक्वल टू टेन। अब अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूं, चलिए देखते हैं आप लोगों का दिमाग कितना दौड़ रहा है। अभी क्लियर हो जाएगा आप लोगों को कितना समझ आया। अब दिमाग लगाइए, मैंने यहाँ लिख दिया प्रिंट की जगह मैंने यहाँ लिख देता हूं d equal to A plus B minus C. Clear? अब मेरे को बताइए, अगर मैं यहाँ लिखता हूं प्रिंट डी, इस तरह लिखना होता है बच्चों, पहले प्रिंट, ये स्टेटमेंट है, ब्रैकेट में डी। चलिए हम हटा देते हैं, प्रिंट भी नहीं लिखते, सिर्फ डी लिखकर एंटर मारते हैं तो डी की वैल्यू आ जाएगी। मुझे बताइए कितनी वैल्यू आएगी डी?
One.
Sir one sir one sir one.
वन आएगी One.
देखिए आ गई वन, समझ आ गया? तो कितना सिंपल सा कंसेप्ट है, आप लोगों को बस ये चीज पता होनी चाहिए कि हाँ इनको यूज कैसे करना है।
Sir.
तो सिंपल मैथमेटिक्स है, आप लोग बड़े आराम से इसको समझ पाएंगे। तो ये तो थोड़ा थोड़ा आपको क्लियर हो रहा है कि हाँ Python, Python can be treated as a procedural way and object oriented way और ए फंक्शनल वे। Python जो है एक प्रोसेस के रूप में काम करती है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद।
हिंदी में नहीं बताएंगे सर।
<laughs> मैं आपको पूरा ट्रांसलेट तो कर ही रहा हूं उसको, तो आप लोग उसको इंग्लिश स्क्रीन पे देखते रहिए, मेरी आवाज पर ध्यान दीजिए, वो आपको और इजी में समझ आ जाएगा।
हाँ सर।
ठीक है, देखिए होता क्या है, नोट्स लिखे इंग्लिश में हो या हिंदी में, लेकिन आपको समझ आने के मतलब है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप पहले सेंटेंसेस को ध्यान से देखिए, आप सेंटेंसेस पे कंसंट्रेट करिए, फिर मेरी आवाज से सुनिए, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
Yes sir, yes sir.
ठीक, नेक्स्ट, तो Python जो है वो हमारा बेसिकली काम क्या करती है, Python एक इंटरप्रिटेटर की तरह काम करती है, इंटरप्रिटेटर सिस्टम पर है। अब मेरे को आप में से कोई बताए व्हाट इज इंटरप्रिटेटर, किसी ने सुना है नाम इंटरप्रिटेटर क्या होता है?
यस सर।
बताएं।
सर इंटरप्रेटर ये एक लाइन को एक टाइम पे एक लाइन को ही पढ़ता है।
बिल्कुल सही है। अभी आप लोगों ने प्रोग्राम देखा, मैंने जो एक प्रोग्राम बनाया था, इस प्रोग्राम में मैंने ऊपर से लाइंस लिखना शुरू की थी और पांचवी लाइन के बाद आउटपुट आ गया था। ठीक है, अगर मैं इस लाइन में ऊपर कुछ किसी लाइन में कोई गलती कर देता हूं, जैसे मैंने यहाँ लिखा ए इक्वल टू फाइव और उसके बाद प्लस लिखकर आगे बढ़ गया, ठीक, यहां पर देखिए उसने तुरंत सिंटेक्स दिखा दिया, एरर दिखा दी। ठीक है, अगर मैं कोई प्रोग्राम लिखता हूं, जैसे मैंने यहाँ लिखा नाइन बी इक्वल टू फिर सी इक्वल टू फोर, ये यहाँ पे कोई एरर नहीं आ रही है, लेकिन जैसे ही मैंने डी इक्वल टू नाइन या आ, कुछ कोई एरर जानबूझ के कर दी, तो देखिए प्रोग्राम ने ऊपर की लाइनें सारी एग्जीक्यूटिव हुई, जहां एरर है वहां आके रुका। तो इंटरप्रिटेटर एक ऐसा मेथड है, एक काइंड ऑफ प्रोग्राम है जिसके अंतर्गत आप लोगों की प्रोग्रामिंग पूरे ऊपर से नीचे तक सब एग्जीक्यूट करती रहती है, चलती रहती है, लेकिन जिस लाइन पे एरर आती है उस लाइन पे आके रुक जाती है। ऐसा नहीं कि ऊपर से अगर चार लाइनें गलत हैं तो पहले से ही नहीं चलेगी, चार लाइनें चल जाएंगी, चार लाइनों का आउटपुट आ जाएगा, लेकिन पांचवी लाइन जहां गड़बड़ी है वहां आके रुकेगा। इस तरह के प्रोग्रामिंग को हम इंटरप्रिटेटर कहते हैं। इसी तरह सी में ऐसा नहीं होता था। सी में आपकी लाइनें ऊपर से लेके नीचे तक पहले पूरी चेक होती थी, जब सब सही होती थी तभी आउटपुट आता था। तो उसे हम लोग क्या कहते थे, कंपाइलेशन। तो कंपाइल बेसिकली करता क्या है, प्रोग्राम पूरा पहले मेमोरी में लोड कर लेता था और सब सॉल्व कर लेता था, उसके बाद आउटपुट दिखाता था।
तो ये एक डिफरेंस है। तो Python एक प्रकार का इंटरप्रेटर बेस्ड प्रोग्रामिंग कोड पर काम करती है और इस पे आपको बहुत ही आसानी से आउटपुट देखने को मिलते हैं। Python का नया वर्जन आ गया है, that is called Python 3, which we shall be, uh, be using in the tutorial. However, the Python 2 is not, Python 2 अब धीरे-धीरे खत्म हो गया, अपग्रेड हो गया है, Python 3 में शिफ्ट हो गया है। Python 2 वाले में आप लोगों को ना ये प्रिंट वाला सिंटेक्स इस तरीके से नहीं चलता था, उसमें ब्रैकेट नहीं लगा सकते थे। तो अब हम लोग Python 3 पर ही काम करेंगे। Python 3 को हम लोग या Python को हम लोग टेक्स्ट एडिटर पे भी लिख सकते हैं। अभी आप देख रहे होंगे कि मैं इसको एक प्रोग्रामिंग शेल, ये जो आईडीएलई है, इस पर लिख कर दिखा रहा हूं आपको। लेकिन कुछ टेक्स्ट एडिटर भी आते हैं। किसी ने नाम सुना है टेक्स्ट एडिटर का? आप लोगों ने अगर मेरा सेकंड वाला चैप्टर पढ़ा है, सब लाइंस उसमें पढ़ाया गया है। इस सब लाइन वाले में आप लोगों को एचटीएमएल के कोड्स करने सिखाए गए हैं। तो इस पर भी आप लोग अपनी फाइल बनाकर सेव कर सकते हैं। आपने कोई फाइल बनाई और यहाँ पे कंट्रोल एस से हमने यहाँ पे फाइल का नाम दे दिया abc.py। तो अब हमारी फाइल जो यहाँ पे बनके तैयार होगी वो Python पे बनेगी। तो ये टेक्स्ट एडिटर इस तरीके की जगह हम टेक्स्ट एडिटर पे भी इसके प्रोग्राम बना सकते हैं। जैसे एचटीएमएल पे नहीं होता है, तो एचटीएमएल पर आप एचटीएमएल के प्रोग्राम आप लोग नोटपैड पे बनाकर उसको ब्राउजर में रन कराते हैं। सेम इस तरह इसमें भी किया जा सकता है। आप टेक्स्ट एडिटर पे बनाकर और उसके प्रोग्राम्स आप लोग आउटपुट के रूप में देख सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। Clear? It is possible to write Python in an integrated development environment such as Ton, ये कोई खास नहीं, हम लोग NetBeans, Eclipse, इन सब के अंतर्गत भी हम लोग अपनी Python की प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो आप लोगों को Python के बारे में मोटा-मोटा समझ आ रहा है कि Python कैसे काम करती है। Python was designed for a readability and has some similarity to the English language. ये तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि Python जो है रीड करने में बड़ा आसान है, समझने में बहुत आसान होती है और साथ ही साथ English के सिंटेक्स में लिखी जाती है।
Okay bye. Good night.
क्लियर? अब Python में कुछ चीजों का ध्यान देना होगा। Python में कुछ चीजों का जो ध्यान देना है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज, Python जो है, जो भी प्रोग्राम लिखे जाएंगे इसमें स्पेस की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है। Python में ब्रैकेट, करली ब्रेसेस ये सब का इस्तेमाल नहीं होता। इस पे हम लोगों को इंडेंटेशन पर आधार काम करता है। इंडेंटेशन वर्ड का मतलब समझिए कि अगर आप लोगों को कहीं पे भी ब्रैकेट लगाने पड़ रहे हैं, किसी की बॉडी बनानी पड़ रही है, तो आपको ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। मैं दिखाता हूं इसका क्या मतलब है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इस लाइन को ध्यान से देखिए, ठीक, ये भी आगे समझ आएगी। इस लाइन में बोला गया है if five is greater than two और नीचे दिया गया प्रिंट। बेसिकली होता क्या है, आगे चलकर आप लोग जब इफ स्टेटमेंट को पढ़ेंगे तो हमें इफ लिखना होता है और उसके बाद इफ की कंडीशन देनी होती है। इफ एक स्टेटमेंट है, कंडीशन देनी होती है। अगर इफ की कंडीशन सही होती है तो इफ के इस चीज, ये जो बॉडी है, ये चीज आपकी स्क्रीन पर प्रिंट हो जाती है। इसे इफ की बॉडी कहेंगे, बॉडी ऑफ कंडीशंस। लेकिन इफ की बॉडी कैसे बनेगी, ये इफ का पार्ट कैसे बनेगा, जब कभी ये जो नीचे लिखा गया सेंटेंस मैं इफ के आगे ना प्रिंट करूं, अभी इफ के नीचे प्रिंट हो रहा है, मेरे को थोड़ा सा स्पेस देकर इसको प्रिंट करना पड़ेगा। अगर मैं इसे स्पेस देके प्रिंट करता हूं तो ये इस इफ की बॉडी बन गई, और अगली मैंने लाइन यहां पर लिखी तो वो भी इसी बॉडी का पार्ट बन गया। ठीक, अब अगर आप गौर से देखें, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये रहा, तो ये दोनों लाइनें जो आप देख पा रहे हैं, ये दोनों लाइनें जो हैं वो इसी की बॉडी हैं। और ये इसकी बॉडी क्यों है? क्योंकि इसके अंदर स्पेस देके बाकायदा टैब या इंडेंट के लिखा गया है। अगर मैं इसको ऐसे ना लिखता, अगर मैं इसकी जगह इस लाइन को यहां कर देता, अब ये वाली लाइन जो है ये तो ऊपर वाले की बॉडी होती और ये अब फ्रेश लाइन हो जाती। तो समझ आ रहा है? तो ब्रैकेट्स नहीं लगाए जाते Python में। Python में जो भी प्रोग्रामिंग की जाती है उसमें इंडेंटेशन का इस्तेमाल किया जाता है। इंडेंटेशन का मतलब है स्पेस। अगर आप स्पेस देंगे तो वो उसकी बॉडी का पार्ट बन जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं कैसे ये काम करता है, किस तरीके का। मैं आप लोगों को एक छोटे से क्वेश्चन से करके दिखाता हूं तो आपको ये और अच्छे से समझ आएगा। बच्चों हमारी <clears throat> ये जो क्लास है इसमें टाइम बैरियर है और ये अभी 10 मिनट बाद बंद होगा। <clears throat> जैसे ही अगर ये बंद होता है तो आप तुरंत दोबारा उसी लिंक पर क्लिक कर दीजिएगा और ये एक्टिवेट हो जाएगा। एक चीज और, अभी तो लिंक्स ओपन चल रहे हैं तो आप लोगों को सभी को पता चल रहा होगा। आप लोगों को एक बैच कोड दिया जा रहा है Python का, आप लोग उस Python के बैच कोड को ज्वाइन कर लीजिएगा। आप लोग चाहें तो ये बैच कोड लिख सकते हैं। ये है आपका बैच कोड। आप मेरे ऐप में जाइएगा, ऐप के अंदर सेकंड ऑप्शन आपको मिलेगा बैच, आप उस बैच में जाइएगा और ये बैच टाइप कर दीजिएगा M J eight, sorry M J R eight G O J और सेंड कर दीजिएगा। मेरे पास बैच रिक्वेस्ट आ जाएगी, मैं बैच रिक्वेस्ट आपकी एक्सेप्ट कर लूंगा और उसके बाद नेक्स्ट क्लास जब भी होती है तो अनाउंसमेंट सेक्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। बस आप उस लिंक को क्लिक करिएगा उस पर टाइमिंग और डेट सब पड़ी रहेगी, आप सीधा जूम मीटिंग से लाइव आ जाएँगे। तो नेक्स्ट टाइम से आप लोगों को इस तरह ओपन नहीं मिलेगा अनाउंसमेंट, आप लोगों को बैच के अंदर अनाउंसमेंट मिलेगा, आप वहाँ से लॉग इन कर लीजिएगा। क्लियर? <clears throat> तो हम लोग कैसे प्रोग्राम बनाते हैं, किस तरीके से शुरुआत करते हैं, देखिए ध्यान से। अभी मैंने यहाँ पर एक प्रोग्राम बनाना शुरू कर रहा हूँ और इस प्रोग्राम में मैं ओके यहाँ पर मेरे को Python में एक छोटा सा प्रोग्राम, मैं बेसिकली आपको सिखाने जा रहा हूँ कि इंडेंटेशन क्या होता है। इंडेंटेशन के लिए मेरे को यहाँ पर एक प्रोग्राम बनाना पड़ रहा है। फाइल न्यू पे गया मैं और यहाँ पर मैंने एक छोटा सा प्रोग्राम टाइप कर दिया आपको सिखाने के लिए, और वो ये है। आप देख रहे होंगे यहाँ लिखा है इफ, ये कंडीशन लिखी गई है और यहाँ पर ये प्रिंट जो है ये ऊपर वाले की बॉडी है, ये स्पेस है, ये स्पेस देना जरूरी है। अब अगर मैं इस प्रोग्राम को प्रिंट करूँगा तो इस प्रोग्राम में five is greater than two ये लिख कर आ जाएगा। लेकिन अगर मैं इसको यहाँ से स्पेस हटा देता हूँ और अब अगर मैं प्रिंट करूँगा तो ये इसकी बॉडी नहीं है और ये चीज प्रिंट नहीं करेगा। बस यही मैंने आपको बताया कि इंडेंटेशन वर्ड का क्या मतलब होता है। क्लियर हो गया? तो आई थिंक अब आप लोगों को ये समझ आ गया होगा। मेरे को बताइए कि इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या आएगा। इसमें दो दो कंडीशंस लगी हैं, एक आएगा या दो, दोनों आउटपुट आएँगे?
सर दोनों आएँगे।
सर दोनों का दोनों का सही है ग्रेटर देन आएगा सर।
बिल्कुल दोनों आएँगे, क्योंकि पहले वाले में भी स्पेस है और दूसरे वाले में भी है। तो इससे मतलब नहीं है कि आपने एक स्पेस दिए या दस स्पेस दिए, दोनों आएँगे। हाँ, लेकिन अगली लाइन जो होगी उसमें उसको भी आप चाहते हैं कि इसी के बॉडी का पार्ट बने, तो जितनी स्पेस ऊपर है उतनी ही स्पेस नीचे वाले में दीजिएगा, तभी वो उसकी बॉडी बनेगी।
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, हाँ, ये इसके लिए इंपॉर्टेंट है।
बॉडी बनेगी यस सर।
ठीक, इसमें बताइए क्या प्रिंट होगा, क्या ये सही है या गलत है?
ग्रेटर देन सर ये गलत है सर फ़र्स्ट वाला गलत है सर।
बिल्कुल ये गलत है।
सर सेकंड वाला प्रिंट होगा।
हाँ इस हाँ इसमें देखिए, इसमें भी स्पेस दे दी है और इसमें भी स्पेस दे दी है,
सेकंड वाला प्रिंट होगा सर। नहीं सर इसमें ज़्यादा इसमें नीचे वाले में ज़्यादा है सर फिर भी सर.
नीचे वाले में ज्यादा है इसीलिए ये इसकी बॉडी नहीं है। clear?
Yes sir.
तो आप लोगों को इंडेंटेशन का मतलब समझ आ गया सभी को, क्या क्या है इंडेंटेशन, क्या होते हैं।
Yes sir yes sir.
चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे और यहाँ से आपको छोटे-छोटे प्रोग्राम बनाने को मिल जाएँगे। ये छोटे-छोटे प्रोग्राम्स क्या हैं, किस तरीके से काम करते हैं, बहुत ही सिंपल है। एक वर्ड आता है हमारे पास वेरिएबल।
वेरिएबल क्या होता है? Variables are created when you assign a value to it. किसी भी जगह पर आपको कोई वैल्यू डालनी है तो उस वैल्यू को जहाँ रखा जाता है उसे हम लोग कहते हैं वेरिएबल। ठीक, अब जैसे आप लोगों ने मैथमेटिक्स पढ़ी तो मैथमेटिक्स में मैंने आपसे कहा दो नंबर जोड़ दो, तो दो नंबर जोड़ने का प्रोग्राम जब मैथमेटिक्स में आप बनाएँगे तो आपके दिमाग में आएगा पहले दो नंबर के लिए जगह तो बनाएँ अपने दिमाग में। तो दो नंबर आप कोई भी मान लेंगे, एक एक्स और एक वाई, कोई भी दो नंबर। अब इन दो नंबरों को जोड़ना है तो दो नंबर यूजर से चाहिए भी, तो हम दो नंबर एक्स और वाई तो हमने माने हैं, लेकिन इनके अंदर वैल्यू क्या है तो वैल्यू यूजर कोई भी बता देगा। आपसे अगर मैं कहता हूं कि आ, एक काम करो आ, आराधना, आप दो नंबरों को ऐड करिए, एक एक्स और वाई, तो आपने कहा ठीक है सर हम दो नंबर ऐड कर देंगे, लेकिन आप हमें एक्स और वाई की वैल्यू तो दीजिए। तो मैंने एक्स की वैल्यू आपको टेन दे दी और वाई की वैल्यू हमने टू दे दी। ठीक, आपने अपना दिमाग दौड़ा कि अच्छा ठीक है, एक्स की वैल्यू टेन है, वाई की वैल्यू टू है, मेरे को दोनों को ऐड करना है, ऐड मतलब ये हो गया, और मेरे को इन दोनों वैल्यूज का एडिशन जेड में रख देना चाहिए और जेड मेरे को स्क्रीन पर बता देना चाहिए। ये आपने अपने दिमाग में कर लिया। ठीक, तो ये जो एक्स और वाई आपने रखा है ये एक जगह है जहाँ पर टेन और टू स्टोर है, और इन्हीं जगह को हम लोग क्या कहते हैं, वेरिएबल्स। तो वेरिएबल्स जहाँ आपके नंबर्स, टेक्स्ट, अल्फाबेट्स कुछ भी स्टोर होंगे, असाइन होंगे, वो होते हैं आपके वेरिएबल। इसमें कुछ भी रखा जा सकता है। ठीक, जैसे आप कोई बता सकता है इस समय आपकी स्क्रीन पर कितने वेरिएबल, जो मैंने हाथ से लिखा है, कितने वेरिएबल हैं इस समय मेरी स्क्रीन पर?
दो, तीन है वैसे, तीन है।
सर दो।
सर थ्री है सर थ्री.
तीन। जेड भी जेड भी।
हाँ, तीन वेरिएबल है, एक एक्स है जिसमें कि टेन स्टोर है, और एक वाई है जिसमें टू स्टोर है, और एक जेड वेरिएबल भी है जो एक्स और वाई के रिजल्ट को स्टोर।
जेड जो जिस टोटल वैल्यू आएगी।
Yes sir Z B. Yes sir.
ठीक, तो ये है आप लोगों के वेरिएबल्स। अब इसको कई बुक्स में कई अलग-अलग तरीके से समझाया जाता है। मेरे अगर लास्ट वीडियोस आप देखें जो मैंने ऐप में डाले हैं, उसमें आप वेरिएबल समझेंगे तो मैंने सिंपल तरीके से समझाया है कि एक ग्लास है हमारे पास, पानी का एक ग्लास है, और इस ग्लास के अंदर हम लोगों ने इसका, इसका नाम दे दिया है, मान लीजिए ग्लास वन, ठीक, और इसके अंदर हम लोगों ने यहाँ पर पानी भर रखा है, ठीक है, कितना भी पानी पड़ा हुआ है या पानी इसमें ऐड कर रखा है। उसी के बाद में एक और कप है, ये बगल में एक कप भी है, और इसके अंदर हम लोगों ने कॉफी डाल रखी है, ठीक, ये है कॉफी और ये है वाटर।
अब आप लोग मेरे को बताएं, इस कंसेप्ट को अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें वेरिएबल कौन कौन से हैं और वैल्यू कौन कौन सी है?
Glass one glass two variable है और वैल्यू वाटर और
Sir
Sir glass one glass
ये क्या क्या था दूसरा?
कॉफ़ी है। सर कॉफ़ी और सर वो वाटर सर वैल्यू है सर गिलास और सर वो
water.
बिल्कुल सही।
वेरिएबल है सर।
ग्लास वन और कप जो है वो आपके वेरिएबल्स हैं, और वाटर एंड कॉफी उसमें लिखा गया है, पड़ा हुआ कंटेंट है, तो वो उसकी वैल्यू है।
Yes sir.
तो क्लास वन की वैल्यू वाटर, कप की वैल्यू कॉफी।
वैल्यू है।
तो वेरिएबल्स समझ आ गए क्या होते हैं।
Yes sir.
अब हम वेरिएबल्स डिक्लेयर भी कैसे करते हैं उनके बारे में बात करेंगे, बहुत ही सिंपल सा है।
Yes sir.
लेकिन अब हमारा ये बैच सेशन का टाइमिंग फिनिश हुआ है, तो चलिए लौट के आते हैं विद इन टू सेकेंड्स और अगले टॉपिक
Sir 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 M one M two का रिजल्ट कब आएगा सर?
25 अप्रैल के आसपास उम्मीद है।
सर ठीक है, थैंक यू।
लौट के आते हैं बच्चों, फिर मिलते हैं।